आज की वीडियो बनाने का मेरा बिल्कुल भी विचार नहीं था, बट ये मैं कंज्यूमर एंड के लिए वीडियो नहीं बना रहा। ज़्यादातर ये मैं रियल एस्टेट इन्फ्लुएंसर्स जो मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जो गुड़गांव की बातचीत करते रहते हैं अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू, उनके लिए बना रहा हूँ, क्योंकि मैंने देखा है और जितना मेरे को फीडबैक मिला है बहुत सारे लोगों ने जो पास्ट में गलतियाँ करी हैं, वो यूट्यूबर्स इस माध्यम में आते हैं और कुछ भी ब्लफ कर जाते हैं जहाँ से एक कंज्यूमर का डिसीजन मेकिंग पैटर्न बदल जाता है और वो गलत डिसीजन ले लेते हैं। हाँ जी, आज हम उनकी बात करेंगे जो हमेशा ये कहते रहते हैं, आपने सुना ही होगा, अगर मैं अपने फ़ोन में सुनाऊँ तो आपने बिल्कुल आपको समझ आ जाएगा।
I say that I am the number one real estate clarity giver in the country.
तो बहुत सारे Self-Proclaimed लोग हैं, मैंने बहुत लोगों को मिला हूँ जो बहुत कॉन्फिडेंट होते हैं, बट ये हर वीडियो में हमेशा बोलते रहते हैं कि I am the most intelligent और वट एवर ही सेज, पता नहीं क्या बोलते हैं, इतना कॉन्फिडेंस लाते कहाँ से हैं वो मुझे भी नहीं समझ आता, बट लाते हैं, अच्छा है, उनके अंदर है और लोगों को समझ भी आता है। और ये क्या, ये क्या सुनाई दे रहा है?
Higher higher order करना, higher higher order करना, higher order higher order करना, higher order thinking करना।
हाँ, ये पता नहीं, ये आपको सुनाई दे रहा है? हाई ऑर्डर थिंकिंग, हाँ हाँ, आज हम भी हाई ऑर्डर थिंकिंग ही करेंगे, क्योंकि आज मैं भी चाहता हूँ कि मेरी भी जनता थोड़ी सी सीरियस बातें करे और बाकी यूट्यूब चैनल्स की तरह हम बेवकूफ़ों वाली बातें ना करें। तो आज हम उनकी एक लास्ट वीडियो के बारे में कवर करेंगे which was about dinosaurs and elephant. थोड़ा सा अपनी ऑडियंस को मैं सिंप्लीफाई करूं तो उनके लिए डायनासोर का मतलब है DLF और एलिफेंट का मतलब है elan। ये दोनों उन्होंने अपनी हाई ऑर्डर थिंकिंग जनता के लिए मनाया था कि वो कमेंट सेक्शन करें, थोड़ा सा ज़्यादा रीच आए, और उसमें उन्होंने, अगर आप वीडियो देखेंगे, probably I would want to add a clip here.
D for dinosaur है बिल्डर, ठीक है, और वो गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन पे एक project लेकर आया था, बड़ा project, रातों रात बहुत बिका। उसने ठेका दिया किसी एक कॉन्ट्रैक्टर को 369 crore का, उतने अपार्टमेंट्स के लिए जितने अपार्टमेंट्स के लिए ई फॉर एलिफेंट वाले ने अभी दिया है, जिसकी न्यूज आई है dwarkaexpressway पे। फर्क क्या है? दोनों के अपार्टमेंट सेम है नंबर्स में, जब आप रिसर्च करोगे पता चल जाएगा, ऑलमोस्ट सेम है। ई फॉर एलिफेंट वाले ने हजार करोड़ प्लस का ठेका दिया है, तो यानी कि हम ये डी फॉर डायनासोर है, ये ई फॉर एलिफेंट है, प्राइस दोनों के सेम है।
तो जैसे उन्होंने बताया कि DLF ने अपना कॉन्ट्रैक्ट दिया है 369 crore का। आ, मेरे को जब मेरे क्लाइंट ने फ़ोन किया तो मुझे लगा शायद से वो घर से बाहर नहीं निकलते हैं, वो घर में ही रिसर्च करते हैं, तो शायद से उनसे गलती हो गई हो। और मैंने थोड़ा सा उसको सीरियस नोट पे नहीं लिया। मेरे को लगा कि वैसी थोड़ी सी उम्रदार इंसान है, गलती कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस इतना है, कॉन्फिडेंस में गलती वैसी ही हो जाती है। कॉन्फिडेंस में गलती इंसान हमेशा करता है, वो चाहे एथलीट हो, चाहे रियल एस्टेट कंसल्टेंट हो, चाहे वो बोलते नहीं है रियल एस्टेट कंसल्टेंट, बट घर तो उनका बेच के ही चलता है। <laughs> तो हम मैंने सीरियसली नहीं लिया। But on the contrary DLF ने अपने पांच टावर्स हैं DLF Arbour में, जहाँ पे उन्होंने तीन टावर का कॉन्ट्रैक्ट दिया है Ahluwalia Construction को और दो का दिया है BL Kashyap को। In total it is 1113 crore. You could find the details, तो उसकी डिटेल्स आप स्क्रीन पे अभी देख पा रहे होंगे। वैसे ही आ, उसकी टोटल वैल्यू अगर आप देखते हैं तो 1113 करोड़ रुपए आती है। ऑन the contrary जो जिस project को वो प्रमोट कर रहे थे उसका टोटल वैल्यू हज़ार करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। और उनकी बात भाषा अगर आप वीडियो में देखेंगे तो उन्होंने खुद ही बोला है कि सिमिलर डेंसिटी है, similar number of per square feet development है, तो DLF का ऑब्वियसली थोड़ा सा महंगा गया है। तो मुझे लगा, मैंने सोचा कि क्या होगा, क्या कोई सेल्फिश रीज़न तो नहीं है उनका कि उन्होंने ये वीडियो में elan को और DLF में ढाई गुना कंस्ट्रक्शन में फ़र्क पड़ा दिया, जहाँ पे वो खुद रियल एस्टेट के नंबर वन क्लैरिटी गिवर अपने आप को बोलते हैं। तो मेरी समझ से तो मुझे लगा कि इतना बेसिक सीमेंट उसी कंपनी का लगता है, सरिया उसी कंपनी का लगता है, ये सारी चीज़ें कमोडिटाइज्ड हैं। यहाँ पे अगर आप कोई बड़ी कंस्ट्रक्शन पार्टनर को भी ले आते हो तो the maximum variation you could foresee is not more than twenty percent. तो उसमें मेरे को यही था कि ये गलती हुई है या ये कोई प्रोपोगंडा है। तो वहीं मुझे आज सुबह सुबह एक मैसेज आया कि there are few cancellation units which are there in Elan. तो वहाँ से मेरा जो एक गट फीलिंग थी वो थोड़ी सी और स्ट्रांग हो गई कि अच्छा now it make sense कि कैंसलेशन यूनिट भी हैं, Arbour जैसे जो सात आठ करोड़ रुपए वाली जनता है उसको कहा जा रहा है कि हाँ जी जी इससे बेहतर ये project है, आप ये ले लीजिए। और वहीं थोड़ा सा गुमराह किया जा रहा है, थोड़ा सा भी नहीं बोलूँगा मैं, तो बोलूँगा कि क्लियर कट बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, क्योंकि हर वीडियो उनकी दस हज़ार लोग देखते हैं। दस हज़ार में एक परसेंट भी अगर बायर्स हूँ ऑफ that category तो सौ लोग होते हैं, और उसमें से एक बंदा तो खरीदेगा ही। अगर सौ लोगों का भी एक परसेंट करूँ तो एक बंदा तो लेगा। तो एक बंदा तो उन्होंने पटा लिया और उस एक बंदे को बेवकूफ़ बनाने के लिए उन्होंने ये वीडियो बना दी जहाँ पे आम आदमी को ये बता दिया कि ढाई गुना ढाई गुना का फ़र्क है एक DLF के लग्जरी project में और elan के लग्जरी project में। और वहाँ पे लोग to my I couldn't understand कि लोगों में इतना बेसिक सेंस नहीं है कि कंस्ट्रक्शन तो ये सारी जो चीज़ें डलती हैं एक बिल्डिंग बनाने में वो सारी कमोडिटाइज्ड हैं। वहाँ पे अगर आप L&T या कोई भी नामी गिरामी कंपनी को ले आते हो तो उससे 10 से 20 परसेंट का फ़र्क पड़ता है, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे ही अगर आप और भी वीडियोस देखेंगे उनकी, या मैं तो बोलूँगा कि हर रियल एस्टेट इन्फ्लुएंसर की बायस्ड वीडियोस हैं। Majorly majority of the influencers are not making videos out of the knowledge which these guys are upholding, but just to sell projects which are coming. जो भी नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं वो उसका प्रमोशन के लिए वीडियोस बना रहे हैं, rather than guiding and informing whosoever could be interested. मुझे पता है कि मुझे इस वीडियो में बहुत हेट मिलेगी क्योंकि मैं भक्त आर्मी, उनकी भक्त आर्मी है, गुरुजी गुरुजी लोग बोलते हैं उन्हें प्यार से, तो शायद से वो गुरुजी के भक्त थोड़े से गुस्सा हो जाएं क्योंकि वो सुनते नहीं हैं, वो जो बोल देते हैं वो मान जाते हैं उनकी बात। तो मैं पिछली वीडियो में नहीं मांगा था, हाथ जोड़ के आपसे विनती है आप हमारे हज़ार सब्सक्राइबर्स कराइए। हमारे एडिटर साहब ने 500 में पिछली वीडियो अगर आपने देखी हो तो उन्होंने 500 में पार्टी नहीं ली थी, वो बोल रहे हैं कि हज़ार ही हो जाएंगे, आप जनता से एक बार मांगो तो सही, हज़ार कर देंगे। तो हम हज़ार का वेट कर रहे हैं, हज़ार सब्सक्राइबर्स आप इस वीडियो में करा दीजिए। मैं वहाँ तो नहीं जाऊँगा जो प्राइस पॉइंट्स के बेंचमार्क्स उन्होंने कहे हैं, मेरे को नहीं लगता कि कोई भी भगवान है कि हमें बताओ कि अगले पाँच साल में क्या होगा। जितना मुझे समझ आता है और मेरे काम करने का तरीका है वो यही है कि अच्छी चीज़ लोगे तो आज नहीं तो कल जब भी मार्केट में तेज़ी आएगी उसके रेट बढ़ने ही बढ़ने हैं। ऑन द कॉन्ट्रेरी, जैसे उन्होंने बताया, आज DLF है या कोई भी अच्छा बिल्डर है जिसका पुराना ट्रैक रिकॉर्ड है, उनकी अगर आप पुरानी प्रॉपर्टीज़ भी देखेंगे तो वो 10, 20, 30 साल बाद भी अप्रिशिएट कर रही हैं। वो इसलिए ही अप्रिशिएट कर पा रही हैं क्योंकि वो मेंटेनेंस इतनी अच्छी देते हैं कि वो आज DLF ने नॉर्थ इंडिया में एक नया कॉन्सेप्ट लेके आया जहाँ पे we know कि प्रॉपर्टीज़ हाई राइजेस 10 साल 20 साल के बाद भी प्लॉट की जगह अप्रिशिएट कर सकते हैं। तो वहाँ पे I would have doubts with all the new developers जहाँ पे इतना ज़्यादा एक अमाउंट की बात करी जाती है। आई बिलीव कि लग्जरी तो एक टैग है, आप मैं लग्जरी सुपर लग्जरी कुछ भी बोल दूँ, मेरे को मार्केट से 200-300 करोड़ फालतू मिलेगा तो देयर इज़ नो हार्म। उसके अलावा I would not want to go, but मेरे हिसाब से जितना मैंने बोला है, this would help the YouTube community कि उन्हें पता है कि कोई बंदा अगर गलत बोलोगे तो भाई मैं तो वीडियो बना दूंगा, मैं मेरे को किसी से नहीं डर लगता, मैं तो जनता के लिए वीडियो बना रहा हूँ और किसी के लिए नहीं बना रहा। तो आप यू मेरे को पता है सारे इन्फ्लुएंसर देखेंगे जो भी यूट्यूब में बनाते हैं, सारी Gurugram में कम्युनिटी देखेगी, तो मैं उनसे हार्दिक विनती करना चाहता हूँ कि प्लीज़ जो बोलना है सच बोलो, ये मत बोलो कि ये कमर्शियल अच्छा चलेगा, ये होगा, ऐसा होगा, ये रेट ऐसे बढ़ जाएंगे, कहीं आग नहीं लग रही। हाँ, अच्छी चीज़ें आ रही हैं मार्केट में, बिल्कुल कंसिडर करना चाहिए if you are a consumer. ऐसे नहीं कि घर बार बेच दो, ये कर दो, ये ऐसी कोई आग नहीं लग रही, कोई भी हर बंदा Gurugram नहीं आ रहा उठ के, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। I would not want to go to the Dwarka expressway aspect which Everybody has been covering a lot. मेरे हिसाब से वो अभी भी एक सब प्रीमियम मार्केट है, लग्जरी इकोनॉमी अभी भी वहाँ पे थ्राइव नहीं कर सकती because of the social infrastructure not being there. Besides that, if anybody is interested in any of those luxury projects, मेरे हिसाब से अगर आप रेडी टू मूव नहीं देख रहे, अंडर कंस्ट्रक्शन देख रहे हो, तो कुछ और बिल्डर्स आ रहे हैं जो ज़्यादा नामी गिरामी हैं, जो ज़्यादा अच्छे हैं, जिनका ज़्यादा अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है कि अगर आप दस रुपये भी लगा रहे हैं उनके साथ तो you would have the peace of mind कि आपका पैसा सेफ है। तो I would like to end this video with the learning कि भैया आप consumers please don't believe just anybody. पहली ट्रांजैक्शन हो जाए, अगर आपकी प्रॉफिट बुकिंग होती है तो अच्छा है, अगर आपको अच्छा घर मिलता है, if you get a good after sale service, which I have seen कि 99% जो रियल एस्टेट कंसल्टेंट्स हैं वो आफ्टर सेल सर्विस अच्छी नहीं दे पाते, तो after sale service is something which you guys should look out for. उसके अलावा किसी को भी भरोसा मत करो, ड्यू डिलीजेंस खुद करो, रिसर्च खुद करो, प्रॉपर्टी खुद देख के आओ, समझ खुद की बनाओ। मार्केट में हर बंदा अपने फ़ायदे की चीज़ बोल रहा है, कोई भी कि आपकी फ़ायदे की बात बोलने में सौ बार कतराएगा क्योंकि उसको कुछ नहीं मिल रहा। तो मैंने भी ये वीडियो बनाई है कि आज कम से कम फुल स्टॉप लग सकता है शायद से। आई बिलीव कि इतना तो हम आज प्रोडक्शन क्वालिटी भी थोड़ी एडिटर साहब ने अच्छी करी है कि लोग झूठ बोलना तो बंद कर दें कम से कम।